जी दोस्तों, welcome to my channel, जिसका नाम है चाय, पियो और सीखो. और आज का हमारा topic है, go to special. बिल्कुल इस तरीके से जिस तरह आप Google Maps या कोई भी navigation app यूज़ करते हैं, एक जगा से दूसरी जगा जाने के लिए और इसमें आपके पास कुछ options होते हैं, special interest points होते हैं, आप कह सकते हैं, मुझे patrol bums दिखाओ, या cafes और restaurants दिखाओ, इस area के अंदर. बिल्कुल इसी तरीके से, Excel में भी अगर आपको navigate करना हो, एक जगा से दूसरी जगा जाना हो, और खास किसम के cells पर रुखना हो, तो उसके लिए go to special को use किया जाता है. काफी situation ऐसी आती हैं, जिसमें go to special use करके आप बहुत जादा time बचा सकते हैं, एक बहुत अच्छा shortcut हैं, खास situations के लिए, आईए देखें किस तरह इस्तमाल होता है. जी दोस्तों, तो आईए चलते हैं आज की example के तरफ, जिसमें हम go to के कुछ options को explore करेंगे. सबसे पहले तो यह बताते हैं, go to के options आपको मिलेंगे, कहां पे, home tab के अंदर, जो magnifying glass बना होता है, जिसमें normally आपको find and replace के options नज़र आते हैं, उसी के अंदर आपको go to और go to special का option नज़र आएगा. तो पहले चोड़ा सा जिकर करता है, चलो, go to एक basic example है, जिसमें के अगर आप किसी cell का address देते हैं, for example, मैं A5 टाइप करता हूँ और OK दबाता हूँ, तो वो automatically उटके A5 पे चला जाता है, तो go to, basics जो go to है, वो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इस्तमाल होता है, उसके बाद हमें नज़र आता है go to special, go to special हास तरह के cells पे जाएगा, for example, मैं go to special को दबाता हूँ, तो अब आपको नज़र आएगा, numbers नज़र आ रहे होंगे, column A के अंदर 12345, अक्सर ऐसा होता है कि कुछ numbers manually entered होते हैं, और कुछ numbers formulas की वज़ा से आपको नज़र आते हैं, अगर आपके बड़ी सी रिपोर्ट है, आप देखना चाहते हैं, कि ये manual numbers हैं, या ये किसी formula के base पर ये result आ रहा है, तो go to special के जरीए ये काम हो सकता है, आईए देखते हैं, मैं जाओंगा go to special के अंदर, go to special के अंदर एक option है formulas, मैं यहाँ पर भी click कर सकता हूँ, या फिर मैं directly go to option के अंदर, go to special के नीचे formulas लिखा हुए, तो मैं जैसे ही formulas दबाऊंगा, आप देखेंगे, किन cells के अंदर formula डिले वे हैं, तो go to special formulas के जरीए ये काम कर सकते हैं, इसी तरीके से एक और option है, go to special notes, जिन cell में notes लगे हुए होंगे, for example, मैंने sample के लिए note 1 और note 2 डाला है, cell A2 और A5 में, तो दोनों के दोनों cell सेलेक्ट हो गए, अब इस example में दोनों cells सामने थे, notes में होता ये है कि एक red triangle भी आ जाता है, top right corner पे, तो यहाँ पर बड़ा clearly नज़र आ रहा है, लेकिन अगर आप किसी बड़ी sheet पर काम कर रहे हैं, जिसमें sector columns हैं, हजारों रोज हैं, तो हो सकता आपको ये बड़ा जल्दी नहीं नज़र आए, तो go to special के जरीए, आप देख सकते हैं कि क्या किसी ने note तो नहीं लगी वी है, let's say light red color जो है, वो background में है, अब मैं format fill के अंदर जब जाओंगा, और no fill क्लिक करूँगा, तो normally formatting उड़ जाती है, color हट जाते हैं, लेकिन हो नहीं रहा है, ये जब होता है, जब आपने conditional formatting इस्तमाल किया है, तो यानि कि ये manually लगे वे color नहीं है, इन में कोई conditional formatting लगी वी है, और उसकी वज़ा से इसमें color आ रहा है, तो अकसर यह होता है, कि आप formatting हटाना चाहते हैं, लेकिन वो हट नहीं रही होती है, उसकी एक वज़ा कि उसमें conditional formatting लगी वी, conditional formatting होती किया है, उसमें एक video बनाई है, इसका link भी मैं डाल दूँगा, तो इसमें conditional formatting लगी जरूरी नहीं कि conditional formatting से हमेशा color आए, conditional formatting में एक condition आप define करते हैं, अगर वो condition satisfy होगी तो color आएगा, अगर नहीं होगी तो color नहीं आएगा, तो कुछ चीजों में conditional formatting लगी वी है, इस वज़ा से वहाँ पे color आ रहा है, यह manual color नहीं है, इसको आप हटा नहीं सकते हैं, जब तक आ हम cells को select कर लिया गया है, इसका मतलब यह है कि यह constant है, यह manual numbers है, इन में कोई formula नहीं है, तो formula का opposite आप समझ सकते हैं, constant, और end में मैं बताऊंगा data validation, data validation होता है, अगर आप कोई limit लगा दें किसी cell पे, किसमे minimum यह होना चाहिए, maximum यह होना चाहिए, यह फलानी values इसमें allowed नहीं है तो उसको data validation कहते हैं, और अगर मैं देखना चाहूं कि किन cells पे data validation लगी वी है, तो मैं go to special के जरीए देख सकता हूँ, यहाँ पर यह दो cells है, c5, c6 और नीचे भी कुछ cells है, जिस पर लगी है, validation लगी वी क्या है, यह मैं आपको पहले से बता देता हूँ, मैंने validation लगाई लगी है, कि 1 से 10 के दर्मियान number होने चाहिए, अगर मैं 0 डालूंगा, तो यहाँ पर error आजाएगा, कि validation की वज़ए से 0 allowed नहीं है, यानि कि 1 में डाल सकता हूँ, 10 में डाल सकता हूँ, 11 अगर डालूंगा, तब भी error आजाएगा, तो बास दफ़ाँ आप कुछ numbers copy paste कर रहे ह होते हैं, या कुछ numbers डाल रहे होते हैं, वो Excel आपको allow नहीं करता, उसकी एक वज़ा होती है, कि data validation वहाँ पर लगी है, तो validation भी अगर आपको चेक करनी हो, कि किन किन cells पर validation लगी है, तो वो भी आप go to special validation के थ्रू कर सकते हैं, तो यह go to special के कुछ options थे, जो के आपको shortcut में और कहीं पर भी जाके मैं इसको paste करता हूँ, अब आप देखेंगे कि अचानक यहां पे दो cells ऐसे आगे हैं, जो नजर नहीं आ रहा है आपको, एक cell में ABC लिखा हुआ है, एक में XYZ लिखा हुआ है, यह इस वज़े से हुआ है, कि यह cells मौजूद जरूर थे, लेकिन यह hidden थ देखें, तो row number 1, 2 visible है, row number 3 hidden है, मैं उसको unhide करके दिखाता हूँ आपको, unhide करेंगे तो आपको नजर आएगा ABC और XYZ लिखा हुआ था वहाँ पे, तो होता ही है कि जब भी आप copy paste कर रहे हैं, खासतों बड़ी sheets के अंदर, आप एक Excel एक column row को नहीं देखते हैं, आप जो नजर आ रही हो, यानि कि visible cells आई है, तो वो भी go to special के जरीए हो सकता है, पहले मैं इस range को select कर लेता हूँ, A1 से C6, अभी वो hidden cells भी इसमें शामिल है, लेकिन जब मैं go to special में जाऊंगा, तो go to special के अंदर एक option होता है, visible cells only, तो जब आप इसको click करेंगे, visible cells only, इसका आँगा, तो आप देखेंगे, दो dub में नजर आ रहे हैं, क्योंकि बीच में row number 3 था, उसको avoid किया गया है, सिर्फ इन दो ranges को उठाए गया है, A1 से लेके C2 और A4 से लेके C6, अब मैं जाके इसको कहीं पर अगर copy और paste करूँगा, तो आप देखेंगे कि 12345 आ रहा है, बीच काम बहुत जल्दी हो सकता है, उमीद आपको यह पसंद आया हो, मिलता है अगले लेसन में, चैनल को जरूर सब्स्राइब करें, चैनल आइकन को क्लिक करके, जिन लोगो ने सब्स्राइब किया, उनका शुक्री है, आपकी वज़ासे motivation होती है, और नएने topics में cover करता हूँ,